ध्यान रखने योग्य जरूरी बाते नमबर एक बाएं तरफ करवट लेकर सोने की आदत नर डाले इससे दिल की बिमारियां होती है नमबर दो सुभा ब्रश करते समय कोल गिट में थोड़ा सा बेकिंग पाउडर मिला ले ऐसा करने से पीले और गंदे दांच साफ हो जाते हैं ऐसा हफ़ते में दोसे तीन बार ही करें नमबर तीन खाना खाने के तुरंद बाद चाई का सेवन ना करें ये आपके खाने को अच्छे से पच्छने नहीं देती है नमबर चार अद्रक का रस गुनगुना करके जोडों पर लगाने से जोडों का दर्थ ठीक हो जाता है 5. कच्चे प्याज का रोजाना सेवन करने से पेट के कीडे मर जाते है 6. गर्म पानी से सिर्ध होने से बालों की जड़े कमजोर हो जाती है और बाल जड़ने की समस्या बढ़ जाती है इसलिए बालों को गरम पानी से न धोई 7. गर्ने के रस में थोड़ा सा अद्रक मिला कर पीने से गर्मी का एहसास कम होता है 8. पानी को उबाल कर पीने से बुढ़ा पर जल्दी नहीं आता और शरीर बिमारियों से बचा रहता है 9. जादा चाय के सेवन से गैस की दिक्कत होने लगती है 10. कोल्रिंग का अधिक सेवन करने से गुर्दे जल्दी खराब होते है 11. सफेद प्याज का रस बालों में लगाने से बाल गिरना बंद हो जाती है 12. खाने के साथ प्याज खाने से खून पतला होता है जिन लोगों का खून गाड़ा हो तो दोपहर के समय प्याज का सेवन जरूर करें 12. अगर नाक बंद हो जाए तो गुर्द की धूनी ले 13. हारी मिर्च का जादा इस्तमाल करने वाले लोग कैंसर जैसी बड़ी बिमारी से बचे रहते है 14. जो खाना खाकर नहाते हैं उन्हीं जल्दी बुढ़ा पा आता है 15. जो लोग भैंस का दूद पीते हैं उनको कमर दर्द की शिकायत नहीं रहती 16. लकडी का कंगा इस्तमाल करने से बाल कम तूटते हैं और मजबूत बने रहते हैं 17. दिन भर की ठकावट दूर करने के लिए गर्म पानी में छोटी इलाइची डाल कर पिया करें 18. अगर आप पेट की चर्बी को कम करना चाहती हैं तो रोटी के साथ प्यास खाएं पानी में नीबू डाल कर पियें दिन में दो बार ही खाना खाएं और रात में सोने से पहले एक गिलास गर्म पानी या एक गिलास गर्म दूद पियें 19. इमली और आलू बखारे का पानी पीने से शरीर की चर्बी पिखलती है और चहरे से दाग दब्वे भी दूर हो जाती हैं 20. खीरा जादा खाने वाले व्यक्ति को सांस की बिमारी नहीं होती 21. इमली खाने से दिमाग को ताकत मिलती है 22. आपको शरीर में कमजोरी महसूस होती है तो सलाद में चुकंदर जरूर खाएं 23. सेव खाने के फौरण बाद पानी पीने से गले का कैंसर हो सकता है 24. किश्मिश खाने से खानसी नहीं होती है 25. जादा खालेने की वज़े से अगर तबियत में भारी पन महसूस हो रहा हो तो पुदीने के पत्ते पानी में उबालने और छान कर पीए ऐसा करने से भारी पन दूर हो जाएगा 26. पेट में दर्द हो तो आजवाइन में थोड़ा सा काला नमक मिला कर सेवन करने से दर्द में आराम मिलता है 26. जादा गर्म खाना खाने से दिल के विमारी होती है 27. जीरा खाने से जोडो के दर्द में राहत मिलती है और साथ ही बदहजमी भी दूर होती है 28. नाशपती खाने से आपके अंदर ताकत आना शुरू हो जाएगी और कमजोरी दूर हो जाएगी 39. दही जब भी खाएं तो किसी गरम चीज जैसे चावल या गरम रोटी के साथ ना खाएं 30. गुनगुने पानी में शहद मिला कर पीने से गुर्दे की बिमारी नहीं होती 31. बकरी के दूद के साथ बादाम खाने से यादाश तेज होती है 32. आजवाइन को सूती कपड़े में बांद कर सूंगे ऐसा करने से सिर्ध दर्द में आराम मिलता है 33. जो लोग मोटापे का शिकार रहती हैं उनकी टांगों में खिचाव रहता है ऐसे लोगों को चावल खाने से परहेज करना चाहिए क्योंकि चावल इनके लिए हानी का रख हो सकते है 34. मीट खाने के बाद कभी भी दूद का सेवन ना करें इससे आपको नुकसान पहुंचता है 35. शहिद के अलावा हर मीठी चीज नुकसान देती है 36. गला खराब हो और आवाज बिल्कुल भी ना निकल रही हो तो कच्चा अमरूद जला कर खाएं गला ठीक हो जाएगा 37. मुटापा बढ़ रहा है और पेट लटक रहा है तो नाभी में तेल लगाएं कुछ दिनों में आराम मिलने लगेगा 38. पेशाब करने में जलन महसूस होती हो तो तुलसी में नमक मिला कर पिएं और खर्बूजा तर्बूज का ज़ादा इस्तमाल करें 49. हटियों में कमजोरी महसूस होती है तो सोया बीन का सेवन करें सोया बीन से हटिया मजबूत होती है आशा करती हूं दोस्तों आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही यूसफूल टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले वीडियो देखने के लिए धन्यवाद